ना भारत का आज के समय United Nations में एक परमानेंट फॉर्मूला बन चुका है एब्सटेन एंड चिल का। रशिया के केस में आप अगर देखो तो 95% इंडिया ने एब्सटेन किया और अब Iran के केस में भी, जी हाँ, Iran में जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं उसको लेकर यूएस समेत जो पश्चिमी देश है ये सब गए यूएन के ह्यूमन राइट्स काउंसिल में, वहां पर वोटिंग होनी थी कि Iran में जो अत्याचार हो रहे हैं औरतों बच्चों पर, इसकी निंदा करे या ना करे, तो इंडिया ने यहाँ पर Iran के अगेंस्ट वोट करने से मना कर दिया। इंटरेस्टिंगली देखिए, इंडिया ने यहाँ पर एब्सटेन किया है। चाइना और पाकिस्तान Iran के साथ खड़े हुए। इन दोनों देशों ने यूएसए का प्रस्ताव गिरने की कोशिश करी, मगर इंडिया बिल्कुल यहाँ पर न्यूट्रल रहा। वेयर जापान, यूएस, यूक्रेन समेत दुनिया भर के और देश सब लोगों ने यहाँ पर Iran के अगेंस्ट वोट किया। अंत में वैसे ही रेजोल्यूशन पास हो चुका है और United Nations ने कड़े शब्दों में निंदा करी है Iran में हो रहे प्रोटेस्टर्स पर वायलेंस। यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा कि क्या भारत का स्टांस सही है, स्पेशली एक ऐसे टाइम में जब हाल ही में Iran के एम्बेसडर ने भारत में ये कहा कि मासा अमीनी जो एक वुमेन थी Iran में, इनको मारा नहीं गया था, ये बस अपने आप ही मर गई थी। लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में।